नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, स्वागत है आपका Mission Institute Prayagraj में। जैसा कि कल क्या पढ़े थे वचन, और आज हम किस पे चर्चा करेंगे? लिंग पर। किस पे? लिंग पर चर्चा करेंगे। लिंग को कैसे, जैसे यहाँ पर विशेषण का लिंग भेद हम सब जानेंगे। क्या लिंग पढ़ने से पहले लिंग विशेषण भेद क्या कैसे, मतलब कब हमारा स्त्रीलिंग हो और कब पुरुष लिंग। लिंग पढ़ने का अर्थात ये अर्थ है पहचान और पुरुष की पहचान कर पाए। कौन से शब्द स्त्रीलिंग का बोध कराता है, कौन सा शब्द पुल्लिंग का बोध कराता है। आकारांत विशेषण स्त्रीलिंग में आकारांत हो जाता है। आकारांत विशेषण स्त्रीलिंग में इकारांत हो जाता है। मेरी टोपी गोल है। क्या मेरी टोपी, किसकी टोपी? मेरी टोपी गोल है, मेरी टोपी गोल है। अब यहाँ पे मेरी टोपी गोल है, यहाँ पे देख रहे हैं। फिर मेरा कोट सफेद है। यहाँ जैसे ही मेरी की बात आई, क्या मेरी टोपी गोल है। यहाँ पे आपने देखा मेरा कोट सफेद, मेरा कोट सफेद है। अब हम पढ़ते हैं क्या लिंग शुरुआत कर रहे हैं। लिंग किसे कहते हैं? शब्द के जिस रूप से, क्या शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री या पुरुष होने का बोध हो उसे लिंग कहते हैं। शब्द के जिस रूप से, शब्द शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री या पुरुष होने का बोध होता है उसे लिंग। जैसे शेर शेरनी, क्या यहाँ पे आपको कुछ शब्द देखने को मिल रहा है, जैसे शेर शेरनी, नर मादा, नर मादा, बैल गाड़ी। लिंग के भेद में आएंगे तो लिंग के दो भेद होते हैं। क्या लिंग के दो भेद होते हैं? कौन कौन से? स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। मेरे प्यारे विद्यार्थी, आप देख पा रहे हैं कि शब्द के जिस रूप से उसके स्त्री या पुरुष होने का बोध हो उसे लिंग कहते हैं। जैसे आपको एक शब्द मिला शेर और शेरनी, क्या शेर और शेरनी मिला? तो शेर और शेरनी, यहाँ पे जो शेर है ये शब्द जो है पुरुष का बोध करा रहा है। क्या पुरुष का बोध करा रहा है? क्या होगा? पुल्लिंग। शेर नर मादा, फिर यहाँ पे नर मादा, यहाँ पे जो दो शब्द मिल रहे हैं, एक नर और दूसरा मादा, एक है पुरुष और दूसरी।
फिर बैल गाड़ी, सॉरी बैल गाय, क्या? बैल गाय, बैल गाय, यहाँ पे क्या पुल्लिंग का बोध करा रहा है और गाय स्त्रीलिंग का बोध करा रही। फिर आते हैं लिंग के भेद के बारे में। लिंग के भेद कितने होते हैं? लिंग के दो भेद होते हैं, कौन कौन से? स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, आपसे फिर एक बार कहना चाहते हैं, जिस रूप से क्या वे रूप, वे शब्द जिससे स्त्री या पुरुष होने का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। और लिंग के हिंदी में अगर बात हिंदी में हम पढ़ रहे हैं और हिंदी की बात कर रहे हैं, हिंदी में लिंग के दो भेद होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। आगे बढ़ते हैं हम स्त्रीलिंग में। क्या स्त्रीलिंग, स्त्री स्त्री जाति का बोध कराने वाले संज्ञा शब्दों को स्त्रीलिंग कहते हैं। क्या स्त्री जाति का बोध, जैसे कोई जिस रूप से, जिस शब्द से किसी स्त्री जाति का बोध हो उसे क्या स्त्रीलिंग कहते हैं। कहते हैं ना कि लड़की है, लड़का है, तो उसके नाम, जैसे आप किसी का, किसी लड़की का नाम सुनते हैं ना, तो वैसे ही कह देंगे रीता, सीता, गीता, सरिता, ममता, ये सारे नाम जैसे आपके दिमाग में आता है तुरंत स्त्री जाति का बोध हो जाता है। फिर उसके बाद राम, श्याम, मोहन, गोलू, टोलू जैसी बात आएगी वो पुरुष जाति का बोध कराने लगता है। यहाँ पे स्त्री जाति का बोध कराने वाले संज्ञा शब्दों को स्त्रीलिंग कहते हैं। जैसे बालिका, क्या बालिका, गाय, रानी, युवती। अब ये शब्द आपको जैसे देखने को या सुनने को मिल जाएगा, ये सारे शब्द किस जा, क्या बोध करा रहे हैं, क्या जता रहे हैं? ये स्त्री जाति का बोध करा रहे हैं। क्या स्त्री जाति का बोध करा रहे हैं। पुल्लिंग की बात करते हैं, पुरुष जाति का बोध कराने वाले संज्ञा शब्दों को, क्या पुरुष जाति का बोध कराने वाले संज्ञा शब्दों को पुल्लिंग कहते हैं। अब इसमें कैसे जैसे बालक, क्या बालक, अब बालक हमने अब जैसे क्लास में लड़के और लड़कियां दोनों हैं, हम कह रहे हैं बालक खड़े हो जाए, क्या बालक खड़े हो जाए। जैसे ही हम बालक कहते हैं तो पूर्व जो बॉयज होते हैं वहाँ पे सोचते हैं हमारे लिए कहा जा रहा है, वहाँ पे बालक शब्द सुनते ही पुरुष जाति का बोध होने लगता है और वो मतलब जो भी कार्य उनके लिए दिया जाता है। फिर वही अगर हम बात करें सभी बालिकाएं खड़ी हो जाएं, क्या, और फिर या कह दें सभी बालिकाएं आज मेरे प्रश्न का उत्तर देंगी, क्या सभी बालिकाएं आज मेरे प्रश्न का उत्तर देंगी। तो स, जो मतलब वहाँ पे लड़कियां बैठी हैं वो मतलब एक अंदर से उनके अंदर की पता नहीं क्या प्रश्न है, क्या उत्तर होगा, पता नहीं क्या पूछेंगी। अब उनके मन में ये हलचल सी होने लगी है और वो ये सब समझ गई हैं।
से पूछा जाएगा हम। अब वहाँ पे जो बॉयज़ बैठे गए, बैठे हुए हैं, अब वो सो, वो सोच तो ज़रूर रहे होंगे कि क्या प्रश्न पूछा जाएगा, क्या होगा उसका उत्तर, लेकिन चलो ठीक है, हम लोगों से नहीं पूछा जाएगा, हमारी बात यहाँ नहीं जाएगी, क्योंकि इन्होंने क्या कहा, सभी बालिकाएं आज हमारे प्रश्न का उत्तर देंगी, तो हमसे चलो कोई मतलब नहीं है, जो प्रश्न पूछा जाएगा, जो उत्तर बताया जाएगा, सुन लिया जाएगा, हम हमारे पे कोई परेशानी नहीं है। तो वहाँ वो स्वतंत्र हो गया, क्योंकि वहाँ पे स्त्री जाति का बोध करा के प्रश्न पूछने का कार्य हम किससे करने वाले हैं, बालिकाओं से करने वाले हैं। क्या बालिकाओं से करने वाले हैं, क्योंकि वहाँ पे स्त्री जाति का बोध हुआ है, इसलिए जो बॉयज हैं स्वतंत्र हैं, खुश हैं। फिर उसके बाद बालक, यहाँ पे बालक, बैल, राजा, सम्राट, ये सारे शब्द हैं क्या पुल्लिंग जाति का बोध कराते हैं। आपको एक बात याद रखना, युवती, जैसे ही युवती शब्द मिलेगा और आपसे लिंग की पहचान कर, करने को कहता है तो क्या बताओगे, स्त्रीलिंग। क्या स्त्रीलिंग? ये जो युवती शब्द है ये स्त्री जाति का बोध करा रही है। सम्राट, क्या सम्राट की अशोक सम्राट, क्या जैसे ही बात आएगी सम्राट का वैसे क्या होगा, ये सम्राट शब्द जो है पुल्लिंग जाति का बोध करा रहा है। फिर आगे बढ़ते हैं हम, कुछ संज्ञा शब्द सदैव पुल्लिंग होते हैं। क्या कुछ संज्ञा शब्द सदैव क्या होते हैं, वो पुल्लिंग होते हैं। प्राणियों के समुदाय को बताने वाले शब्द, क्या प्राणियों के बताने वाले समुदाय के शब्द, यहाँ पे जो ये प्राणी, जो जीव जंतु हैं, क्या जो जीव जंतु हैं, जो मानव मतलब हम भी क्या लिविंग में आते हैं, हम सजीव हैं, क्या जो भी सजीव चीज़ें हैं, प्राणियों के मतलब कि मनुष्य भी आ जाएगा, जानवर भी आ जाएंगे, जीव जंतु भी आ जाएंगे, प्राणी तो सब है ना। तो प्राणियों के कुछ जो समुदाय होते हैं, क्या प्राणियों के जो समुदाय होते हैं उनसे जो वहाँ पे जो एक शब्द मिलता है हम, वो क्या कभी क, वो कोई कोई शब्द स्त्रीलिंग का बोध कराता है और कोई शब्द पुल्लिंग का बोध करते हैं। यहाँ देखते हैं हम क्या कुछ संज्ञा शब्द सदैव पुल्लिंग होते हैं, हमेशा वो क्या होंगे, पुल्लिंग ही होते हैं, उनमें परिवर्तन नहीं होता है। प्राणियों जैसे समुदाय की बात कर दिया जाए, क्या समुदाय की बात कर दिया जाए, समूह का बात किया जाए, परिवार का बात, मंडल, समाज, झुंड, कुटुंब, दल, संघ। अब यहाँ पे क्या है, आप कहोगे क्या झुंड में लड़के नहीं आते हैं, झुंड में, अब यहाँ पे दिमाग मत लगाना कि झुंड है, फिर मंडल है, परिवार है, समूह है, समुदाय है, कुटुंब है, दल है, तो क्या इसमें बस पुल्लिंग ही आते हैं? ऐसा न, आते सब हैं उसमें, लेकिन हमने आपको क्या कहा, संज्ञा का, <clears throat> संज्ञा के वे शब्द रूप, क्या संज्ञा के वे शब्द जिससे क्या हो, स्त्री या पुरुष जाति का बोध हो। अब आप इसके अंदर नहीं जाना कि ये तो परिवार है, परिवार में तो पुरुष भी रहता है, महिला भी रहती है, फिर क्यों ये पुरुष जाति का बोध करा रहा है। हम आप, आप आपको बार बार समझाने की कोशिश कर रहे हैं, यहाँ पे जो परिवार शब्द है, क्या यहाँ शब्द पे जाइएगा ना कि उसके माहौल पे जाइएगा। यहाँ पे जो शब्द आपको दिखाई दे रहा है, समुदाय, समूह, परिवार, मंडल, समाज, झुंड, कुटुंब, दल, संघ, ये सारे जो शब्द हैं क्या पुल्लिंग जाति का बोध कराते हैं। फिर उसके बाद शरीर, <clears throat> फिर आते हैं हम शरीर के अवयव या अंग के। हमारे शरीर के कुछ अंग हैं जो क्या पुल्लिंग का बोध कराते हैं। क्या हमारे शरीर के कुछ अंग वो पुल्लिंग के बोध कराते हैं, जैसे हाथ, पाँव, क्या हाथ, पाँव, कान, हाथ, पाँव, कान, मुंह, दांत, तालू, गाल, अंगूठा, ये जो शब्द यहाँ पे दिखाई, शरीर में तो बहुत सारे अंग हैं, लेकिन कुछ शब्द आपके पुल्लिंग, पुल्लिंग जाति के बोध कराते हैं और कुछ स्त्री जाति के बोध कराते हैं। तो यहाँ आपने देखा प्राणियों के समुदाय को बताने वाले जो कुछ शब्द हैं यहाँ पे, फिर उसके बाद शरीर के अवयव या अंग, और अभी पुल्लिंग शब्द यहाँ पे, यहाँ भी रत्नों के नाम, क्या रत्नों के नाम, धातुओं के नाम, अनाजों के नाम, पेड़ पौधों के नाम, नदियों के नाम, गरम मसालों के नाम, क्या गरम मसालों के नाम, गरम मसालों के नाम, खाने पीने के नाम। यहाँ कुछ यहाँ पे शब्द आपको और मिल रहे हैं जो क्या होंगे, हमेशा पुल्लिंग शब्द होंगे। क्या पुल्लिंग शब्द होंगे और ये पुरुष जाति का बोध कराते हैं। रत्नों के नाम में देखेंगे हीरा, क्या हीरा, पन्ना, मोती, मणिक, नीलम, ये सब क्या हैं, रत्नों के नाम है। फिर देखेंगे धातुओं के नाम में वे कौन-कौन से धातु हैं जो पुल्लिंग शब्द का या पुरुष जाति का बोध कराते हैं, जैसे लोहा, सोना, तांबा, पीतल, टीन। लोहा, अब जैसे लोहा की बात करते हैं हम, क्या लोहा की बात करते हैं, <coughs> लोहा अच्छा है, हमने कोई दरवाज़ा या कोई गेट लगवाना तो फिर कहते हैं ना कि लोहे का दरवाज़ा होगा तो अच्छा होगा, सेफ्टी हो, सुरक्षा होगा। कभी आपने ऐसा देखा है लोहा अच्छी है?
लोहा जो शब्द है, अगर आप उसकी विशेषता बता रहे हो, उसके बारे में बात कर रहे हो, तो क्या आपको कभी ऐसा लगा या किसी के मुख के द्वारा सुनने को मिला कि लोहा अच्छी है? हमने कहा लोहा अच्छा है, लोहा अच्छा है, लोहा खराब। कहने का मतलब लोहा जो जहाँ पे लोहा अच्छा है, अगर इसकी विशेषता तुम देखोगे अच्छा आ रहा है, ना कि अच्छी आ रही है। जहाँ पे आकारांत होगा क्या होगा? पुल्लिंग होगा। फिर सोना की बात कर दें, अब हम सोना की बात करते हैं, कहीं भी आप कल्याण का सोना, तनिष्क के, मतलब आप कहते हैं साउथ का, फिर महाराष्ट्र का, कभी आपने ऐसा सुना है सोना अच्छी है? सोना जो शब्द है, आप देखिए अगर सोने के विशेषता के बारे में उसकी गुणवत्ता बता रहे हैं, तो क्या कभी ऐसा आपने देखा या आपने कभी सुना या आपने कभी अपने वाक्यों को बोलते समय महसूस कि सोना अच्छी है? नहीं, कहते ना वहाँ का सोना लीजिए अच्छा है, महाराष्ट्र का सोना अच्छा है, साउथ दक्षिण भारत का सोना अच्छा है, अरे इसके यहाँ से सोना ही लीजिए, इसका सोना अच्छा नहीं होता है, इसका सोना अच्छा नहीं, मतलब अच्छा आ रहा है, क्या आकारांत आ रहा है और ये क्या बोध करा रहा है? पुरुष जाति का बोध करा रहा है, क्या होगा? पुल्लिंग शब्द होगा। तांबा अच्छा है, क्या तांबा भी अच्छी कहते हैं आप? इसकी मतलब सो लोहा, सोना, तांबा, पीतल, तीन, कि जब आप गुणवत्ता के बारे में बात करते हैं क्या कभी अच्छी अच्छी कहते हैं? उसकी गुणवत्ता के बारे में बात करते समय आपके मुख से अच्छा निकलता है, क्या अच्छा निकलता है? सुनते भी हैं, कोई सामने कहता भी है तो अच्छा ही कहता है, आप बोल रहे हैं तो अच्छा, ना कि अच्छी। जहाँ पे आकारांत आएगा वो क्या होंगे? वो पुल्लिंग होगा। और यहाँ पे ये सब इसमें कोई बदलाव, कुछ ऐसे हैं, कुछ ऐसे उदाहरण हैं जिनको बोल, जिनमें परिवर्तन किया जा सकता है कि स्त्रीलिंग या फिर पुल्लिंग या फिर कुछ अपवाद भी होते हैं। <coughs> अनाजों के नाम में आते हैं चावल, क्या चावल, गेहूं, जौ, बाजरा और मटर। यहाँ पे अनाजों के नाम में आपने देखा कि चावल, गेहूं, जौ, बाजरा, मटर, ये सब क्या है? पुल्लिंग होते हैं, हमेशा पुल्लिंग है। पेड़ पौधे के नाम में देखेंगे, आम का पेड़, क्या आम का पेड़। अब क्या आप कभी ऐसे कहते हैं आम की पेड़? नहीं, आम का पेड़, पीपल का पेड़, शीशम का पेड़, अब अमरूद का पेड़। यहाँ पे जो शब्द आपको मिला आम, पीपल, शीशम, अमरूद, शरीफा, आप देखेंगे इसके भाव निकल के आएंगे जब हम इसके बारे में बात करेंगे। अरे वहाँ एक आम का पेड़ है, क्या वहाँ एक आम का पेड़ है, वहाँ एक शीशम का पेड़ है, अमरूद का पेड़ है, हाँ, फिर उसके बाद शरीफा का पेड़ है। क्या आप इसको बोलते की लगाते हैं? आम की पेड़, अमरूद की पेड़, शरीफा की पेड़। यहाँ पे हमेशा क्या आ रहा है? अकारांत आ रहा है। क्या लगातार अकारांत आ रहा है? तो क्या है ये पुल्लिंग होंगे। नदियों के नाम, क्या नदियों के जो न-, कुछ नाम हैं, जैसे ब्रह्मपुत्र हो गया, सोन हो गया, शोण हो गया, ये सब क्या है? पुल्लिंग शब्द हमेशा रहते हैं। गरम मसालों के नाम, धनिया, जीरा, सरसों, धनिया का पाउडर, धनिया का पाउडर, जीरा, सरसों का तेल। यहाँ पे जब सरसों ये जो शब्द मिला है, क्या ये जो सरसों शब्द मिला है ये क्या बोध करा रहा है? पुरुष जाति का बोध करा रहा है, ये, ये पुल्लिंग होगा। यहाँ पे खाने पीने के नाम, अब खाने पीने के कुछ वस्तुएं हैं, उनके नाम जो हैं वो क्या हैं? पुल्लिंग है। जैसे पराठा, हलवा, <clears throat> गुलाब जामुन। अब पराठा, हलवा, गुलाब जामुन की बात जब करते हैं, आप जैसे ही आप पराठा खाए, आप गरम गरम पराठा मिला, फिर उसके बाद खाए, कैसा है, कैसा है पराठा बेटा, कैसा है पराठा, तो बेटा भी कहता है अच्छा है। अगर बेटी है, कैसा है पराठा, कैसा है बेटा, तब भी बेटी क्या बोलेगी कि पराठा अच्छा है, ना कि उसके अच्छी, पराठा अच्छी है। हमेशा आप देख रहे हैं पराठा से लेके उसकी गुणवत्ता तक अकारांत आ रहा है। क्या अकारांत आ रहा है? हलवा कैसा है? हलवा अच्छा है, हलवा अच्छा है, ना कि हलवा अच्छी है। हलवा के लिए आप हमेशा कहते हो हलवा अच्छा है। गुलाब जामुन, गुलाब जामुन बहुत अच्छा है, मीठा बहुत है। तो यहाँ पे अकारांत का बोध करा रहा है। अब हम देखेंगे कुछ संज्ञा शब्द सदैव क्या होते हैं? स्त्रीलिंग होते हैं। कुछ संज्ञा शब्द सदैव स्त्रीलिंग होते हैं। जैसे प्राणी, अभी आपने देखा प्राणियों के समुदाय को बताने वाले कुछ शब्द जो थे वो पुल्लिंग का बोध करा रहे थे, लेकिन यहाँ पे कुछ शब्द ऐसे हैं जो स्त्रीलिंग का बोध कराते हैं। फिर उसके बाद जैसे समिति आपको मिल गया, मंडली मिल गया, कमेटी मिल गया, सेना क्या इम्पोर्टेंट है, सेना, फौज, जनता, भीड़, ये सारे शब्द जो हैं इम्पोर्टेंट हैं। इसका पहचान भी देता है करने के लिए ये किसमें आते हैं? समिति, मंडली, कमेटी, सेना, फौज, भीड़, जनता, सरकार, टोली, ये सब किसमें आते हैं? ये सब स्त्रीलिंग में आते हैं। फिर बात करते हैं हम शरीर के अंग या अवयव। शरीर अभी आपको वहाँ पे मिला, शरीर के कुछ अंग ऐसे हैं जिनका नाम पुल्लिंग में आता है, कुछ ऐसे नाम हैं जो हमेशा किसमें रहते हैं?
वो स्त्रीलिंग में रहते हैं। शरीर के अंग या अवयव में जाएंगे, कोहनी, कलाई, नाक, आंख, जीभ। क्या? कोहनी, कलाई, नाक, आंख, जीभ, जीभ कट गई, जीभ कट गई, नाक कट गया, नाक कट गई, कलाई जो है टूट गई, फिर से कोहनी, मतलब ये सारे जो शब्द हैं इकारांत का दे रहे हैं, इसलिए क्या होगा, ये हमें कभी इकारांत जा रहा है, इसमें देखेंगे कोहनी, कलाई, नाक, आंख, जीभ, अगर आप भावार्थ उसको वाक्यों को देखेंगे कभी आकारांत जा रहा है तो कभी इकारांत जा रहा है, लेकिन ये शब्द जो हैं हमेशा क्या रहेंगे, स्त्रीलिंग ही रहेंगे। रत्नों के नाम में क्या, रत्नों के नाम में देखेंगे मणि, क्या मणि। अब ये जो मणि शब्द है ये क्या है, स्त्रीलिंग है। क्या मणि जो है स्त्रीलिंग है। फिर उसके बाद धातुओं के नाम में, अभी धातुओं के नाम में कुछ आया था, सोना आया था, लोहा आया था, अब पीतल आया था, उसके बाद यहाँ हमको एक चांदी मिला है। क्या चांदी, ये महत्वपूर्ण धातु का नाम है, क्योंकि सोना तो बहुत महंगा है, इसको खरीदने में एक बार सोचना पड़ता है, लेकिन चांदी की भी कीमत क्या है इसमें बढ़ गई है। क्या हमने कहा ना कि चांदी की कीमत इस समय बढ़ गई है। आप देखिए यहाँ पे जब हम वाक्य को बोले हैं चांदी की कीमत इस समय बढ़ गई है, क्या चांदी की कीमत इस समय बढ़ गई है। चांदी, तो चांदी ये जो शब्द है ये क्या है, स्त्रीलिंग का बोध कराता है। चांदी अच्छी है, क्या चांदी अच्छी है। अनाजों के नाम, कभी आप अगर इसको आप करना चाह, चांदी अच्छा है, चांदी अच्छा है, चांदी अच्छी है, लेकिन यहाँ जो चांदी शब्द आपको है ये क्या होगा, आप इकारांत अकारांत कुछ भी लगा लो, लेकिन ये क्या होगा कि हमेशा स्त्री भाव उसके जहाँ पे आपको जाता है कहीं चांदी अच्छा है। क्या अगर आपको ये अकारांत भी दिखाई दे रहा है कि चांदी अच्छा है, अच्छा का बात आया है, लेकिन आपको दिमाग में एक बात रखनी है, चांदी जब बीच में आ गया है तो चांदी आने की वजह से वो जो सेंटेंस है आपका, जो वाक्य है, क्या होगा, वो स्त्री तरफ जाएगा। फिर उसके बाद अनाजों के नाम में आएंगे अरहर, क्या अरहर, अरहर, मूंग, मकई, ज्वार, अरहर, मूंग, मकई, ज्वार, ये जो सारे अनाज के नाम हैं ये क्या है, स्त्रीलिंग है। क्या स्त्रीलिंग है। फिर पेड़ों के नाम में आते हैं नारंगी का पेड़, क्या नारंगी, लीची, नाशपाती, ये है हमेशा क्या रहेंगे, ये।
आपके स्त्रीलिंग शब्द, स्त्रीलिंग शब्द है या स्त्री जाति का बोध कराते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थी, आपको आज हमने क्या पढ़ाया? लिंग पढ़ाया कि लिंग किसे कहते हैं। वे संज्ञा शब्द जिसके रूप से किसी स्त्री या पुरुष जाति के वो इसी किसी स्त्री जाति या पुरुष जाति का बोध होता है उसे कहते हैं। आप सिंपल भाषा में कह सकते हैं वे संज्ञा शब्द। क्या? वे संज्ञा शब्द जिससे किसी स्त्री या पुरुष जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। हिंदी में लिंग की बात करते हैं तो हिंदी में लिंग के दो भेद होते हैं, कौन कौन से? स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। और स्त्रीलिंग पहचानने के लिए कभी-कभी जब आपको बिल्कुल नहीं समझ में आएगा कैसे इसको हम करें, स्त्रीलिंग, हम हम कह रहे हैं कोई शब्द आपको मिल गया और वहाँ पे हमको नहीं पता है, हमें नहीं याद है कि कौन सा स्त्रीलिंग का बोध करा रहा है कि पुरुष लिंग का बोध करा रहा है, तो हमें क्या करना कि उसको उसकी गुणवत्ता पर आधारित, क्या उसके उसकी गुणवत्ता पर आधारित हम एक वाक्य बना लेंगे, समझ लेंगे कि हम घर में हैं, हम घर में हैं और क्या कर रहे हैं, हम घर में हैं, बैठे हैं। जैसे अभी खाना आया, दाल रोटी हमको आ गया, हमको दाल रोटी आया और घर में लोग जिसने भी परोसा हो खाना, थाली में हमको दाल रोटी आया और जिसने भी परोसा है, बेटा कैसा है दाल रोटी, कै मम्मी दाल रोटी अच्छी है या दाल रोटी अच्छा है, लेकिन यहाँ पे दाल रोटी, जैसे ही दाल रोटी की बात आएगी आप इकारांत की तरफ जाना, स्त्री बोध कराती, स्त्री जाति का बोध करा रही है, तो क्या होगा, दाल रोटी स्त्रीलिंग। फिर उसके बाद द्रव पदार्थों के नाम में आएंगे तो यहाँ पे चाय, शराब, स्याही, क्या ये जो चाय शब्द है, स्याही, शराब, ये किसका बोध कराती है? ये स्त्री जाति का, स्त्री जाति का बोध करा रही। उसके बाद नदियों के नाम, क्या नदियों के नाम में जब हम आते हैं, गंगा, यमुना, सरस्वती, सतलज, रावी, ये जो नदियों के नाम हैं ये किसका बोध करा रही हैं? स्त्री जाति का बोध करा रही हैं। फिर उसके बाद गरम मसालों के नाम, इलायची, क्या गरम मसालों में इलायची, लौंग, मिर्च, ये सब क्या है? स्त्रीलिंग में है। फिर बात करते हैं खाने पीने की वस्तुएं, दाल रोटी, क्या दाल रोटी, खीर, तरकारी, पकौड़ी, ये सब जो शब्द है किसमें आ रहे हैं? स्त्रीलिंग में आ रहे हैं। फिर हिंदी वर्णमाला के नाम, क्या हिंदी वर्णमाला में कुछ ऐसे वर्ड हैं जो किसका बोध कराते हैं? स्त्री जाति का बोध कराते हैं। किसका? स्त्री जाति का बोध कराते हैं। ई ई और री, ई ई और री। मेरे प्यारे विद्यार्थी, आज लिंग का टॉपिक समाप्त। हम।
कल की कल की क्लास में एक नया टॉपिक रहेगा नए अंदाज के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।